बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Saudi Arabia से लाइव में आपके साथ में मैं अभी ये देख रहा था जी, एक कुछ पिक्चर सोशल मीडिया के ऊपर आई हैं और साथ में न्यूज़ भी आ चुकी है कम्प्लीटली। मैं आपको यहाँ पर साथ में पिक्चर वगैरह और वो न्यूज़ भी बता देता हूँ। ये मस्जिद नबवी से एक वाक़या पेश आया जी। मैंने जब ये देखा है तो माशाअल्लाह ही पढ़ा है उस टाइम। मुझे नहीं लगता है कोई भी मुसलमान अगर पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश वगैरह में भी बैठा हो तो वो ये न्यूज़ देखने के बाद माशाअल्लाह ना पढ़ेगा। हाँ, अफसोस इसमें ये हो सकता है कि ज़ाहिर सी बात है, अगर कोई बंदा जब वफ़ात पा जाता है तो उसके ऊपर बंदों को अफसोस तो होता है, दुख तो होता है। लेकिन अगर बात करें हम कि ये इस बंदे को मौत आई है इसके मुतल्लिक, तो इसे देखने के बाद भाई आप माशाअल्लाह ही पढ़ेंगे। हुआ कुछ यूँ है कि मैं ये जो जुमा गुजर चुका है, इससे जो पीछे वाला जुमा था उससे उस पर या उससे पीछे वाले जुमे पर मस्जिद नबी में था मैं, 2 दिन रहे हैं जी हम। मैंने आपके साथ लाइव वहाँ से कुछ वीडियोज़ अल्हम्दुलिल्लाह शेयर की थी। तो अभी ये इस जुमे वाले दिन की बात है। अभी अल्हम्दुलिल्लाह जो ज़ियारत है वो भी ओपन हो चुकी है, आप कोई भी किसी किस्म की परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट जा सकते हैं ज़ियारत के लिए, ठीक है। तो इस बंदे ने जब जुमा वाला दिन की जुमा की नमाज़ हो रही थी, अच्छा पता नहीं कितनी दुआएं मांगी होंगी जी इसने ऐसी मौत के लिए, ये भी है, ये भी कन्फर्म बात है मेरे हिसाब से। तो बहरहाल ये जुमा वाले दिन की जब नमाज़ हो रखी थी, जमात यानी कि हो रखी थी, तो ये बंदा भी किसी जगह पर सजदे वगैरह में ज़ाहिर सी बात लाइन में खड़ा होगा, आपको साथ में पिक्चर दिखा रखा हूँ। तो उसी टाइम जब ये सजदे की हालत में गया, फिर माशाल्लाह ये भी एक और मैं बोलता हूँ कि इस चीज़ को देखने के बाद आदमी खुद ब खुद माशाल्लाह बोलता है, सुबहान अल्लाह कहता है। जब ये सजदे में गया खासकर उस टाइम इसकी भाई जान निकली है, फरिश्ते ने उस टाइम इसकी जान निकाली है और ये सजदे की हालत में ही रहा है। फिर नमाज पूरी हुई, ज़ाहिर सी बात है बंदों साथ जो बंदे खड़े हुए थे उनको पता चल चुका था कि ये बंदा भी उठ नहीं रहा है, कोई ना कोई किसी किस्म का मसला बन चुका है। जब इसको हिलाया गया तो ये सजदे की हालत में अल्लाह ताला को प्यारा हो चुका था। उसके बाद जो आपको पता ही बल्दिया वगैरह होती है, उन्होंने इसके ऊपर कपड़ा वगैरह डाला है। तो बाद में जो ज़ाहिर सी बात है जन्नतुल बकी में इसे दफन किया होगा, जो कि माशाअल्लाह बहुत ही अच्छी और खुशकिस्मत बंदों के लिए जगह हुए। तो ये एक वीडियो थी जी, यानी कि पिक्चर थी, कोई सोशल मीडिया के ऊपर आ रखी थी, मैंने बोला आपके साथ भी शेयर कर दूँ।